Hello students, welcome back to anujjindal.in। तो आज की क्लास में हम डिस्कस करेंगे previous year question from UPSC commerce 2020। तो आज की क्लास के लिए मैंने टॉपिक उठाया है internal reconstruction. क्वेश्चन स्टार्ट करने से पहले आओ थोड़ा बहुत जान लिया internal reconstruction के बारे में। देखो, रिकंस्ट्रक्शन का मतलब क्या होता है? किसी चीज को दोबारा से बिल्ड करना, है ना। और कंपनी के केस में internal reconstruction का मतलब क्या होता है? जब कंपनी इंटरनली अपनी कैपिटल स्ट्रक्चर को चेंज करती है, कंपनी अपनी कैपिटल स्ट्रक्चर को चेंज करती है, उसे हम क्या कहते हैं? कंपनी क्या कर रही है? Internal reconstruction. जैसे हम किसी घर को रिकंस्ट्रक्ट करते हैं तो हम क्या करते हैं? रिनोवेट करते हैं, उसमें थोड़े बहुत चेंजेस लाते हैं। तो ऐसे ही internal reconstruction के केस में क्या होगा? कंपनी अपनी कैपिटल स्ट्रक्चर में, अपनी बैलेंस शीट में चेंजेस लाएगी। अब कंपनी को क्यों जरूरत पड़ी कि वो अपनी कैपिटल स्ट्रक्चर या फिर बैलेंस शीट को चेंज करे? देखो, अगर कोई कंपनी जो बहुत साल से लॉसेस में चल रही है तो उस केस में क्या होगा, कंपनी की बैलेंस शीट में बहुत सारे एक्यूमुलेटेड लॉसेस हो जाएंगे और साथ-साथ बहुत सारे फिक्टिशियस एसेट्स भी होंगे जो कंपनी को राइट ऑफ करने हैं। फिर इससे क्या होगा, कंपनी की बैलेंस शीट उसकी ट्रू और फेयर वैल्यू नहीं शो कर रही होगी। यही होगा जब एक्यूमुलेटेड लॉसेस होंगे या फिक्टिशियस एसेट्स पड़े हैं, दिखने में तो बैलेंस शीट में बहुत सारे एसेट पड़े हैं, लेकिन जो फिक्टिशियस एसेट हैं, फिक्टिशियस एसेट जैसे हमारा डेफर्ड रेवेन्यू एक्सपेंडिचर हो गया, एग्जाम्पल के तौर पे जो एडवर्टाइजमेंट एक्सपेंडिचर जिसको कंपनी एक्यूमुलेट कर लेती है एज एसेट की थोड़े टाइम बाद राइट ऑफ करेंगे, वो सारे दिख रहे हैं, लेकिन क्या उसे हम मार्केट में बेच सकते हैं? नहीं। तो वो हमारे कहां कैटेगराइज्ड होते हैं? फिक्टिशियस एसेट में। तो वो क्या होते हैं, वो कंपनी की ट्रू और फेयर वैल्यू नहीं शो करते। ठीक है, ऐसे ही जो एक्यूमुलेटेड लॉसेस हैं, जब कंपनी चाहती है कि उसकी बैलेंस शीट ट्रू और फेयर तरीके से दिखाई जाए तो वो ऑप्ट करती है internal reconstruction के लिए, जिसमें वो अपनी कैपिटल स्ट्रक्चर को चेंज करती है। internal reconstruction में कंपनी करेगी क्या क्या, जो अपने उसके यूजलेस एसेट्स पड़े हुए हैं, जो यूजलेस एसेट्स पड़े हुए हैं उसे रिमूव करेगी। यूजलेस एसेट्स कैसे हो गए? इंटेंजिबल एसेट्स की बात कर लें, जैसे हम गुडविल वगैरह पड़ा हुआ है। फिर हम बात कर लें जो एक्यूमुलेटेड लॉसेस होते हैं, एक्यूमुलेटेड लॉसेस होते हैं उन्हें रिमूव करेगी internal reconstruction में। जैसे pre profit and loss account का जो लॉस पड़े हैं बहुत सालों से, जिसको कंपनी राइट ऑफ नहीं कर पाई, वो हटाती है कंपनी internal reconstruction में। और साथ साथ क्या करती है, अपने एसेट्स और लाइबिलिटीज को रिवैल्यू करती है।
यही करती है internal reconstruction में। जैसे हम घर में रिनोवेशन करते हैं, रिनोवेशन में क्या करते हैं, जहां जहां प्रॉब्लम्स होती हैं उधर उधर चेंज करते हैं, जहां सीलन आ रही है वहां सीलन टिक करा के टाइल्स लगवा देते हैं। तो ऐसे ही कंपनी जहां जहां प्रॉब्लम होती है उसकी बैलेंस शीट में उसे ठीक करती है internal reconstruction में। ठीक है, ये बेसिक सा हमने जान लिया रिकंस्ट्रक्शन क्या होता है। अब डिस्कस करते हैं क्वेश्चन की ओर। देखो ये क्वेश्चन है 2020 का UPSC का। क्वेश्चन क्या है, the following information related to Cloud Limited as on 31 March given. Equity shares given है हमें, डिबेंचर्स गिवन है, इंटरेस्ट ऑन डिबेंचर्स गिवन है, फिर क्रेडिटर्स गिवन है, फिक्स्ड एसेट्स, करंट एसेट्स, फिर आगे बोला हुआ है फिक्स्ड एसेट्स रिवैल्यू एट, मतलब क्या हुआ है, हमारे फिक्स्ड एसेट्स को रीवैल्यू किया है रिकंस्ट्रक्शन के टाइम पे, और साथ साथ करंट एसेट्स को भी रीवैल्यू किया है। ठीक है, the following scheme was duly agreed and approved by court, मतलब ये ये इंटरनल कंपनी रिकंस्ट्रक्ट करेगी और इसके लिए कोर्ट से अप्रूवल ले लिया है कंपनी ने और कोर्ट ने अलाउ कर दिया है कि हाँ आप इन इन चीजों में internal reconstruction कर सकते हैं। तो पहली चीज क्या करी है कंपनी ने, the shares are sub divided into shares of rupees five each, sub division करा है शेयर्स का, ऐसे ही बाकी भी चीजें करी हैं। अब इन सब की जर्नल एंट्रीज पास करने से पहले UPSC में हम क्या करते हैं, क्वेश्चन का एक इंट्रोडक्शन देते हैं। तो हमें भी क्या करना होगा, internal reconstruction से रिलेटेड हमें एक छोटा सा इंट्रोडक्शन देना होगा। जो अभी जैसे हमने ऊपर डिस्कस किया कि internal reconstruction क्या होता है, वो हम आंसर राइटिंग में हम स्टार्ट कर सकते हैं क्वेश्चन के साथ। ठीक है, डायरेक्टली हमें जर्नल एंट्रीज पास नहीं करनी, पहले internal reconstruction से रिलेटेड थोड़ी सी इंट्रोडक्शन या क्वेश्चन में जो इंफॉर्मेशन गिवन है उसे ही इलेबोरेट करके हम लिख सकते हैं। उसके बाद हम पास करेंगे जर्नल एंट्रीज। ठीक है, अब मैं एक एक ट्रांजैक्शन को उठाऊंगा, एक एक एंट्री को उठाऊंगा, एक एक इंफॉर्मेशन को उठाऊंगा और उसकी जर्नल एंट्री कैसे पास होगी वो मैं डिस्कस करूंगा। स्टार्ट करें, चलो। तो पहली चीज क्या बोली गई हुई है, देखो, the shares were sub divided into shares of rupees five each and 90% of the shares were surrendered. तो उन्होंने बोला है कि जो शेयर्स हैं उन्हें सब डिवीजन किया गया है। सब डिवीजन का मतलब क्या होता है कि अगर मान लो शेयर की फेस वैल्यू है रुपीज हंड्रेड, तो ये एक फेस वैल्यू कितनी है हंड्रेड, इसे कंपनी क्या कर रही है, सब डिवाइड कर रही है। सब डिवाइड कर रही है मतलब इसे छोटे छोटे हिस्सों में बांट रही है। मतलब जैसे अगर किसी के पास सौ रुपए का नोट है तो उसे छुट्टे करवा के पांच पांच के नोट बना लेते हैं, तो वैसे ही कंपनी एक फेस वैल्यू जिसकी हंड्रेड है उससे छोटे छोटे हिस्सों में बांट रही है। कितने हिस्सों में, फाइव रुपीज की। मतलब जो शेयर पहले एक हंड्रेड का था अब वो कितने का हो जाएगा? 5 रुपीस का। और कंपनी जिसके पास एक शेयर था, जिसके पास एक शेयर था उससे कितने शेयर्स दे देगी? 20 शेयर्स। यही होगा, एक ही बात हो गई ना, 5 रुपीस के 20 नोट्स या फिर 100 रुपीस का एक नोट, एक ही बात हो गई। तो कंपनी ने अपने शेयर्स को क्या किया? सब डिवाइड करा, मतलब उसकी फेस वैल्यू को रिड्यूस किया। ठीक है, अब फेस वैल्यू को रिड्यूस करने की जर्नल एंट्री क्या होगी, ध्यान से देखो। क्या जब फेस वैल्यू रिड्यूस होती है या जब हम पैसों को चेंज करवाते हैं किसी से, खुले लेते हैं किसी से, क्या हमारे पास एक्स्ट्रा पैसे आते हैं या हमारे पास पैसे कम होते हैं? नहीं होते। तो इस केस में भी क्या होगा कि कंपनी ने जब 100 रुपीस के शेयर को 5 रुपीस का बनाया तो ना उसके पास एक्स्ट्रा पैसे आए ना एक्स्ट्रा पैसे गए। हुआ क्या, पहले जो 100 रुपीस का शेयर था, जो टोटल शेयर कैपिटल थी 100 रुपीस की फेस वैल्यू की, वो हमारे 100 के बन गए 5 रुपीस। मतलब जो शेयर कैपिटल थी वो तो सेम रही, लेकिन बस चेंज क्या हुआ है, फेस वैल्यू चेंज हुई है पर शेयर। तो इसको शो करने के लिए कंपनी एंट्री क्या पास करेगी, देखो तो पहली एंट्री क्या होगी, जो पहले शेयर कैपिटल थी, इक्विटी शेयर कैपिटल, पहले की जो शेयर कैपिटल थी कितने रुपीस वाली थी, जिसकी फेस वैल्यू क्या थी 100 रुपीस, उसको डेबिट कर देगी और जो नई वाली है उसे क्रेडिट कर देगी। टू इक्विटी शेयर कैपिटल, जो फेस वैल्यू है 5 रुपीस, उस अकाउंट को क्या कर देगी, क्रेडिट कर देगी। तो अगर पहले इक्विटी शेयर कैपिटल कितनी थी हमारी 2 लाख रुपीस की, अब भी कितने की रहेगी, 2 लाख रुपीस की ही, लेकिन बस फर्क क्या आएगा, पहले फेस वैल्यू 100 थी, अब कितने की हो गई, 5 रुपीस की हो गई। समझ आया पहली चीज? और ऐसे ही हम वो लिख देंगे, being share of rupees 100 are subdivided into, subdivided into 20 fully paid equity share of rupees 5। यही कंपनी ने किया। अब आगे चलें, अगली बात, फर्स्ट ही इंफॉर्मेशन में क्या गिवन है, 90% of the shares were surrendered. Share surrender का मतलब जिनके पास शेयर्स थे उन्होंने कंपनी को वापसी कर दिए, कंपनी को सरेंडर कर दिए, कंपनी अब उन्हें अपने पास रख लेगी। तो इसकी एंट्री क्या होती है, जो इक्विटी शेयर कैपिटल थी, जो 5 रुपीज थी, अब वो क्या हो जाएगी, शेयर सरेंडर हो जाएंगे, मतलब शेयर इक्विटी शेयर कैपिटल को हम रिड्यूस कर देंगे, to equity share capital account debited, और ये पैसा कहां ट्रांसफर कर देंगे, टू शेयर सरेंडर अकाउंट। कितनी अमाउंट ट्रांसफर होगी, उन्होंने बोला 90% सरेंडर कर दिया, तो 2 लाख का 10% हो गया 2000, तो 90% हो गया टू लाख, अ, टू लाख का 10% हो गया 20,000, तो टेन, अ, 90% हो गया 1,80,000। तो 1,80,000 को कंपनी ने क्या करा, मतलब इक्विटी शेयर्स ने क्या करा, अपने शेयर सरेंडर कर दिए। ठीक है, इधर हम वही नरेशन डाल देंगे, being 90% of the equity shares are surrendered. समझ आई पहली इंफॉर्मेशन? पहली इंफॉर्मेशन में गिवन क्या था, शेयर्स को सब डिवाइड किया गया, सब डिवीजन के बाद क्या किया गया, 90% शेयर्स को सरेंडर कर दिया इक्विटी शेयर्स ने। ये हमने उनकी जर्नल एंट्रीज पास कर दी, हमने 90% से अपनी शेयर कैपिटल को रिड्यूस कर दिया। अब नेक्स्ट इंफॉर्मेशन पे चलते हैं। तो नेक्स्ट इंफॉर्मेशन क्या है, the total claim of debenture holders were reduced to rupees 59,000। तो डिबेंचर होल्डर्स को रिड्यूस कर दिया गया 59,000 रुपीज तक। And in consideration of this, और इसकी बजाय they were allotted shares out of surrender shares amounting rupees 20,000। तो पहले देखते हैं कि डिबेंचर्स को पैसा कितना देना था। डिबेंचर्स को देना था एक तो उनकी जो हमारी मेन वैल्यू हो गई और साथ साथ इंटरेस्ट। तो टोटल हमें डिबेंचर्स को पैसा देना था 1,12,000। <coughs> सॉरी, तो डिबेंचर्स को टोटल पैसा देना था 1,12,000। कंपनी ने डिबेंचर होल्डर से बात करी होगी और उन्हें मना लिया होगा कि आप 1,12,000 छोड़ के आप सिर्फ हमसे 59,000 ले लीजिए। और 59,000 के साथ साथ मतलब जो आपने अमाउंट रिड्यूस करी, कितनी अमाउंट ले, ना लेने से मान गए, तो हमारा ये हो गया 41,000 इसका हो गया और 12,000 इसका हो गया। मतलब ये टोटल 41,000 इसका कैंसिल करा और 12,000 इसका कैंसिल करा। तो इसकी बजाय हमने उनके क्या दे दिया, 20,000 के शेयर्स दे दिए। तो सबसे पहले मैं क्या करूंगा, उन्हें शेयर्स इशू कर दूंगा। तो शेयर्स इशू करने की एंट्री क्या हो जाएगी, तो जो हमने शेयर्स दिए हैं कहां से दिए हैं, सरेंडर वाली जगह से, सरेंडर वाले अकाउंट्स में से उसको शेयर दिए हैं। तो सरेंडर शेयर सरेंडर अकाउंट को डेबिट कर दूंगा 20,000 और अपनी कैपिटल को, शेयर कैपिटल को इंक्रीज कर दूंगा to equity share capital account credited rupees 20,000।
समझ आया क्या किया मैंने? मतलब ये क्या किया है, डिबेंचर्स वालों को शेयर्स अलॉट कर दिए हैं, सरेंडर वाले अकाउंट में से निकाले और डिबेंचर्स वालों को दे दिए। अब हमारा नेक्स्ट काम क्या आता है, यहां पे हम नरेशन डाल लेंगे। हमारा नेक्स्ट काम क्या आता है कि जो डिबेंचर्स को जब शेयर्स दे दिए तो उनकी अमाउंट को रिड्यूस किया जाए। अब उनको हमने वन लाख रुपीस तो देने नहीं, सिर्फ फाइनली कितनी अमाउंट देनी है, फिफ्टी नाइन थाउजेंड। बाकी बचे हुए डिबेंचर्स, कितने डिबेंचर्स यहाँ पे थे, फोर्टी वन थाउजेंड के हमारे सिक्स परसेंट डिबेंचर्स कैंसिल करने हैं, और जो उनको इंटरेस्ट है अब वो भी पे नहीं करना। इसी बेसिस पे डिसाइड हुआ था ना कि जो टोटल क्लेम होगा उनका, टोटल क्लेम को हम रिड्यूस कर देंगे फिफ्टी नाइन थाउजेंड में। टोटल क्लेम वन लाख ट्वेल्व थाउजेंड का था, उसे रिड्यूस करके फिफ्टी नाइन थाउजेंड कर दिया। मतलब अब हमें उन्हें इंटरेस्ट ऑन डिबेंचर्स पे नहीं करना, तो इसे कैंसिल करेंगे। तो interest on debentures account debited, कितनी अमाउंट होगी, ट्वेल्व थाउजेंड। और जो सिक्स परसेंट डिबेंचर्स हैं जिसको हमने रिड्यूस करा वो कितनी थी, फोर्टी वन थाउजेंड। जब वन लाख में से फोर्टी वन थाउजेंड हम ले लेंगे तो मतलब अब डिबेंचर्स हमारे अकाउंट में कितने के दिखेंगे, फिफ्टी नाइन थाउजेंड के, जो हमें इंफॉर्मेशन में बोला हुआ है। और ये जो पैसा इकट्ठा हुआ उसे हम कहां ट्रांसफर कर देंगे, एक सेपरेट अकाउंट बना लेंगे जिसको हम कहते हैं रिकंस्ट्रक्शन अकाउंट। ये अमाउंट हो गई forty one, forty one thousand plus twelve thousand, ये आ गई हमारे पास फिफ्टी थ्री थाउजेंड रुपीज। ये हमने क्या किया इन दो एंट्रीज में, शेयर्स जो डिबेंचर्स वालों थे उनसे बात करके उनकी क्लेम को फिफ्टी नाइन थाउजेंड तक रिड्यूस किया और उनको शेयर्स इशू करे। पहले मैंने शेयर्स इशू करे, फिर उनके क्लेम्स को रिड्यूस किया। ठीक है, आगे चलें, ये सेकंड इंफॉर्मेशन हो गई। आगे चलते हैं। The creditors agreed to reduce their claim to thirty thousand. तो क्रेडिटर्स एग्री हो गए हैं अपने क्लेम को रिड्यूस करने में थर्टी थाउजेंड में। One third of which was satisfied by issue of equity shares out of those surrendered. मतलब पहले क्या हुआ, टोटल क्रेडिटर्स कितने के थे, फिफ्टी थाउजेंड के। फिफ्टी थाउजेंड को हमने मनाया कि अब हम आपको फिफ्टी थाउजेंड नहीं दे सकते भाई, कंपनी ने कहा हम आपको फिफ्टी थाउजेंड नहीं दे सकते, आप अपनी थोड़ी वैल्यू कम कीजिए, हम आपको थर्टी थाउजेंड दे सकते हैं। ठीक है, और थर्टी थाउजेंड में से क्या कहा कि जो वन थर्ड क्रेडिटर्स थे अब थर्टी थाउजेंड पे करना है, हमें कितना पे करना है, थर्टी थाउजेंड। कंपनी को कितना पे करना है, थर्टी थाउजेंड। थर्टी थाउजेंड में से वन थर्ड को बना लिया कि हम आपको शेयर्स के थ्रू पेमेंट कर देते हैं। मतलब थर्टी थाउजेंड में से टेन थाउजेंड को मना लिया कि हम आपको शेयर्स के थ्रू पेमेंट कर रहे हैं, और हमारी बैलेंस शीट में बच कितने क्रेडिटर्स गए, सिर्फ ट्वेंटी थाउजेंड।
मतलब फिफ्टी थाउजेंड के क्रेडिटर्स थे, at end of the day बच कितने के गए, सिर्फ ट्वेंटी थाउजेंड के। तो बाकी के थर्टी थाउजेंड को हम कैंसिल कर देंगे और टेन थाउजेंड को हम शेयर्स इशू कर देंगे। तो पहले सबसे पहले क्या करेंगे, हम शेयर्स इशू करेंगे। तो शेयर्स इशू करने की एंट्री अभी हमने सीखी, कहाँ से करेंगे, सरेंडर वाले अकाउंट से करेंगे, जहां पे हमने सरेंडर वाले अकाउंट में शेयर्स रखे हुए थे, अमाउंट रखी हुई थी। तो शेयर सरेंडर अकाउंट, मतलब जो पैसा हमारे को इक्विटी शेयर्स ने कैंसिल करके दिया उससे हम अपनी लाइबिलिटीज उतार रहे हैं। डेबिटेड कितना, ten thousand to equity share capital. अपनी शेयर कैपिटल को इंक्रीज करूंगा, क्यों इंक्रीज करूंगा, क्योंकि भाई अब शेयर इशू करें तो कैपिटल तो इंक्रीज होगी ना, टेन थाउजेंड। फिर यही नरेशन आ जाएगी हमारी, ठीक है। अब जब मेरे को फिफ्टी थाउजेंड से कितने बच गए शेयर क्रेडिटर, सिर्फ ट्वेंटी थाउजेंड के। पहले फिफ्टी थाउजेंड वालों को हमने मनाया कि थर्टी थाउजेंड ले लो, थर्टी थाउजेंड में से टेन परसेंट को हमने शेयर्स इशू कर दिए, बचे कितने चाहिए सिर्फ अब ट्वेंटी थाउजेंड, मतलब फिफ्टी में से ट्वेंटी बचने चाहिए। तो थर्टी थाउजेंड को हमने कैंसिल करना है। तो जब थर्टी थाउजेंड को कैंसिल करना है तो उसकी एंट्री क्या हो जाएगी, क्रेडिटर्स को मैं डेबिट कर दूंगा और इनका सारा जो एक्स्ट्रा पैसा बच गया वो कहाँ चला जाएगा, रिकंस्ट्रक्शन अकाउंट में। Thirty thousand to reconstruction account, thirty thousand. इधर भी हमने दो एंट्रीज पास करी। पहले क्या करा, शेयर्स अलॉट करे हमने किनको, एक, क्रेडिटर्स को, फिर उसके बाद क्रेडिटर्स को रिड्यूस कर दिया, उनका क्लेम को रिड्यूस कर दिया। नेक्स्ट इंफॉर्मेशन में चलते हैं। The share surrender but not reissued were cancelled. हमने डिस्कस करा था कि जैसे हमने सबसे पहले क्या करा, इक्विटी शेयर ने शेयर, शेयर सरेंडर करे, उसे हमने एक जगह रखा, फिर जहां जहां उन्हें रीइशू करना था उन्हें रीइशू करा। अब जो बच गए उन्हें क्या करेंगे, कैंसिल कर देंगे। और कैंसिल होने के बाद शेयर सरेंडर वाली अमाउंट कहाँ जाती है, रिकंस्ट्रक्शन अकाउंट में, ये तो हमें पता ही है। तो हमारी एंट्री क्या होगी, हमारी एंट्री होगी share surrender account debited to reconstruction account, यही एंट्री होगी, है ना। अब अमाउंट कितनी जाएगी, ध्यान से देखना, सबसे पहले हमें सरेंडर में क्रेडिट कितना करा था, 1,80,000। मतलब जो शेयर सरेंडर हुए थे टोटल अमाउंट के कितने हुए थे, 1,80,000 के। उसमें से हमने 20,000 इशू कर दिए किसको, डिबेंचर होल्डर्स को। फिर 10,000 इशू कर दिए हमने क्रेडिटर्स को। मतलब 1,80,000 में से हमने 30,000 को री इशू कर दिया। तो कितनों को नहीं री इशू करा, 1,50,000 को। तो 1,50,000 को हम कहां ट्रांसफर कर देंगे, रिकंस्ट्रक्शन अकाउंट में। रिकंस्ट्रक्शन अकाउंट वो अकाउंट क्रिएट करा है जो स्पेसिफिकली रिकंस्ट्रक्शन में जो अमाउंट चेंज हो रही हैं हम उधर ट्रांसफर कर रहे हैं। ठीक है, ये हमारी एंट्री हो गई, सारी इंफॉर्मेशन कवर्ड हो गई। क्या हमें यहीं रुक जाना है? नहीं। फिर हमें क्या करना होता है, रिकंस्ट्रक्शन में जो पैसा इकट्ठा हुआ, रिकंस्ट्रक्शन अकाउंट में जो पैसा कलेक्टेड हुआ, उसे हमें यूटिलाइज करना होता है। किस पर्पस के लिए? राइट ऑफ करने के लिए। क्या राइट ऑफ करेंगे हम, क्या राइट ऑफ करेंगे? फिक्टिशियस एसेट्स वगैरह, लॉसेज वगैरह। ठीक है, तो अब हम चेक करते हैं कि हमें कौन कौन सी इंफॉर्मेशन दे रखी है। देखो हमारे क्वेश्चन में ना कोई फिक्टिशियस एसेट है ना लॉसेज वगैरह है, लेकिन दो चीजें बता रखी हैं कि हमने फिक्स एसेट्स के, फिक्स एसेट्स की अमाउंट को रीवैल्यू किया है। मतलब पहले फिक्स एसेट्स 2 लाख रुपीस के थे, अब रह गए 1,06,000 रुपीस के। मतलब हमने इसे रीवैल्यू करके 94,000 की अमाउंट को रिड्यूस किया। अब ये 94,000 की अमाउंट कहां जाएगी, हम ये कहां से निकालेंगे, रिकंस्ट्रक्शन अकाउंट से निकालेंगे। तो इसकी एंट्री कैसे पास होगी, हम इसकी एंट्री पास करेंगे कैसे, कि हमने रिकंस्ट्रक्शन अकाउंट से, रिकंस्ट्रक्शन अकाउंट डेबिटेड, क्या करना है हमने, किसको रिड्यूस करना है, किसको रिड्यूस करना है, क्या था हमारा, fixed assets to fixed assets account. ये हमने फिक्स्ड एसेट्स को रिड्यूस कर दिया कितने से, 94,000 रुपीस से, ताकि अब बैलेंस शीट में वो कितनी अमाउंट दिख रही हो हमें, बैलेंस शीट में हमें अमाउंट दिख रही हो 1,06,000 रुपीस। सिमिलरली करंट एसेट्स को भी रीवैल्यू किया है, पहले 65,000 रुपीस थे, अब 48,000 रुपीस रह गए, मतलब 17,000 से रिड्यूस किया इसे, 17,000 से रिड्यूस किया। रिडक्शन में क्या होगा, रीवैल्यूएशन अकाउंट को, रिकंस्ट्रक्शन अकाउंट को डेबिट करेंगे और करंट एसेट्स को रिड्यूस कर देंगे। रिड्यूस करने के लिए किसी एसेट को क्या करना पड़ता है, क्रेडिट। तो क्या हो जाएगा हमारा, रिकंस्ट्रक्शन अकाउंट डेबिट 17,000 और करंट एसेट 17,000। ठीक है, अब लास्ट काम क्या होता है, और कोई तो इंफॉर्मेशन दे नहीं रखी है हमारी बैलेंस शीट में। लास्ट काम क्या होता है हमारा, जो रिकंस्ट्रक्शन में पैसा बच गया उसे हम कहां ट्रांसफर करते हैं, कैपिटल रिजर्व में। क्योंकि ये फुल फ्लेज्ड क्वेश्चन नहीं है तो मैं इसमें कैपिटल रिजर्व में ट्रांसफर अभी के लिए नहीं कर रहा। ठीक है, अगर ये फुल फ्लेज क्वेश्चन होता कि हाँ पूरी बैलेंस शीट गिवन होती मुझे, तो मैं एक्स्ट्रा जो सरप्लस बचा हमारा रिकंस्ट्रक्शन अकाउंट में उसे ट्रांसफर कर देता अपने कैपिटल रिजर्व में। ये हम काम करते हैं internal reconstruction में। बहुत ही सिंपल सा क्वेश्चन था, सब डिवीजन करा शेयर्स का, जो सरेंडर हुए थे उनमें से क्रेडिटर्स को रीइश्यू करा, डिबेंचर्स को रीइश्यू करा और बाकियों को कैंसिल कर दिया। ठीक है, आज की क्लास के लिए इतना ही, फिर मिलेंगे। Bye bye, take care, see you soon.